दोस्तों नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगा अपने गुलाब के पौधे को दोस्तों जंगली जो ब्रांच होता है उससे हम लोग कैसे बचाएं। दोस्तों गुलाब के अंदर में असल में दो पार्ट होता है। एक होता है आपको ग्राफ्टेड पार्ट जो ऊपर का तरफ रहता है, जहां आप देखेंगे यहाँ देख रहे हैं चार पांच ब्रांच है दाहिने तरफ, और बाएं साइड में दोस्तों ये वाला जो है जंगली ब्रांच निकला हुआ है। तो कहने का बात यह है कि आप लोग जो मार्केट से ख़रीद के लाते हैं दोस्तों, तो वो इंग्लिश रोज़ चाहे जो भी वैरायटी के हो, डबल हो या सिंगल हो, तो उसमें आपको जो ऊपर का पार्ट जहाँ देखेंगे वहाँ पर आपको तीन चार या दो ब्रांच जो नज़र आएगा, जहाँ से ब्रांच निकला है वो वाला इंग्लिश रोज़ है। और जो नीचे है दोस्तों ये वाला है आपको जंगली ब्रांच। तो जंगली ब्रांच के ऊपर ही वो ग्राफ्ट किया जाता है। तो वही ग्राफ्ट एरिया जो है उसके नीचे की तरफ से जो भी ब्रांच निकलेगा दोस्तों वो वाला जंगली रोज़ का ब्रांच है। और इसके ऊपर हम लोग यदि ध्यान नहीं देंगे तो क्या होगा, ये पूरा जितना भी आपका जो ग्राफ्टेड जो ब्रांच है उसके तरफ वो उसका पोषक तत्व जाने नहीं देगा और वो आस्ते आस्ते करके वो जो आपका इंग्लिश रोज़ है पूरा ख़राब हो जाएगा, मर जाएगा, और जो जंगली रोज़ का जो ब्रांच है वो पूरा भर जाएगा। तो दोस्तों इसमें असल में फूल होता नहीं है, फूल होगा भी बहुत बड़ा होगा तो मान लीजिए बहुत छोटा छोटा फूल होगा, और जो देखने में मान लीजिए इतना दस ब्रांच होगा तो उसमें एक फूल होगा, तो दोस्तों देखने में अच्छा नहीं लगेगा। किंतु हम लोग जो इंग्लिश रोज़ खरीद के लाते हैं दोस्तों, तो इसी के अंदर में आपको जो नीचे का जो पार्ट है वो वाला जंगली रोज़ है दोस्तों, उसी के अंदर में ही छुपा हुआ है। तो इस बात का थोड़ा ध्यान रखना है। और आप देख सकते हैं दोस्तों जो ग्राफ्ट एरिया है उसके नीचे से हम इसको तोड़ रहे हैं। तो यदि आपके पास कोई नुकीला चीज़ है तो उससे तोड़िए, या नहीं तो कोई चक्कू हो तेज़ धार वाला तो उससे आपको पूरा ही मतलब बिल्कुल जड़ से इसको कट करके हटाना है। ऐसे आपके पास जो कटर है तो उससे भी आप पूरा जड़ से कट करके हटा सकते हैं, और चक्कू है तो उसको पूरा नीचे से जहाँ से निकला है वहाँ से कट करके हटाइए। और दोस्तों इसको कट करने में गुलाब का जो पौधा है दोस्तों कांटा वाला पौधा होता है, तो इसको हो सके आपके पास यदि ग्लव्स है तो आप ग्लव्स हाथ में लगा लीजिए, तभी इसको कट करिए तो सही रहेगा। और दोस्तों इसको अभी गुलाब को गर्म के मौसम में इस बात का थोड़ा ध्यान रखना है। अभी तो मान लीजिए अप्रैल महीना पड़ गया, तो आपको इसको पानी अभी भरपूर देना है। जैसे मान लीजिए आप सुबह को पानी दे रहे हैं सात बजे छः बजे, तो अभी पूरा भर गमला पानी दीजिए। और एक बार फिर शाम को थोड़ा देख लीजिए कि इसका पानी पूरा मतलब कि सूखा है कि नहीं सूखा है। तो दोस्तों नेक्स्ट सुबह में जैसे मान लीजिए आप फिर पानी देने जा रहे हैं, तो आपको कितना पानी का ज़रूरत है, इसका मिट्टी जो है गमला का मतलब किस हिसाब से सूखा है, ज़्यादा सूखा है तो थोड़ा फिर इसको पूरा भर गमला ही पानी दीजिए।
और देखें यदि थोड़ा हल्का गीला है तो उसको थोड़ा कम ही पानी दीजिए। मतलब जितना ये पानी सूरज की रोशनी में सूख रहा है उतना ही पानी आपको देना है। तो दोस्तों आपका पौधा बिल्कुल गर्म का मौसम में बहुत ही अच्छा चलेगा। और दोस्तों आप देख सकते हैं, देखिए यहाँ पर आपको दो तीन पाँच पाँच जो ब्रांच है हम जो कट कर रहे हैं तो ये वाला आपको ग्राफ्टेड एरिया है। और जस्ट उसी के नीचे में दोस्तों जो मिट्टी में जो दबा हुआ रहता है वो वाला आपका जो होता है वो जंगली रोज़ का ब्रांच रहता है। और उसी ब्रांच के ऊपर दोस्तों छोटा सा एक ठो ग्राफ्ट किया जाता है जो कि इंग्लिश रोज़ का होता है। और इंग्लिश रोज़ आपको जो लोग मतलब एक्सपीरियंस वाला लोग होते हैं वही लोग तैयार कर सकते हैं, सभी लोगों से नहीं हो पाता है। क्योंकि इसको जंगली रोज़ को क्या करना पड़ता है, इसको आपको कटिंग करके फिर से इसको बालू के अंदर लगाने पड़ता है। तो लग गया, लगने के बाद इसको मतलब छोटा पॉली बैग में लगा दिए या छोटा गमला में लगा दिए, लगा करके उसको फिर से जो बड़ा रोज़ है इंग्लिश रोज़ उसमें से छोटा सा मतलब जो आई होता है उसका, आई को लेकर के इसको ग्राफ्ट किया जाता है, जहाँ से कि वो नया ब्रांच निकालता है और वहाँ से वो आपका इंग्लिश रोज़ का फूल होता है। तो दोस्तों आप यदि नर्सरी में कहीं जा रहे हैं देखने तो आप देख सकते हैं वहाँ पर वहाँ पर ये सब ग्राफ्ट किया जाता है। और दोस्तों अभी गर्मी के मौसम में आपको फर्टिलाइज़र भी, जो रासायनिक फर्टिलाइज़र होता है उसका यूज़ बहुत ही कम करना है। जैसे मान लीजिए अभी आप प्रत्येक गमला में पचास ग्राम महीने में कंपोस्ट दे दीजिए, महीना डेढ़ महीना पर। और थोड़ा सा इसमें दोस्तों हो सके तो हल्का सा बहुत कम मात्रा में डीएपी और थोड़ा सा पोटास, थोड़ा सा फॉस्फेट हल्का। और फॉस्फेट नहीं दे रहे हैं तो दोस्तों इसमें थोड़ा सा बोन मिल जो होता है उसको आप दे सकते हैं, बोन मिल अच्छा रहता है। और दोस्तों यही मैंने आपका छोटा सा जानकारी है, आपको यदि वीडियो समझ में आ रहा होगा तो वीडियो आप कमेंट करेंगे वीडियो आपको कैसा लगा। दोस्तों बहुत लोग मान लीजिए गुलाब का पौधा होता है क्या मतलब नया खरीद करते हैं तो बोलते हैं मेरा गुलाब जो है ग्रोथ नहीं कर रहा है। दोस्तों गुलाब का ग्रोथ आपको असल में नवंबर महीना से लेकर के मार्च महीना तक बहुत ही अच्छा होता है। उसके बाद इसको जब गर्म का मौसम पड़ता है तो गर्म का मौसम में थोड़ा ग्रोथ कम हो जाता है और फूल जो होता है बड़ा साइज़ का वो भी थोड़ा छोटा हो जाएगा और आपको पत्ता भी थोड़ा हल्का गर्म को जैसे झुलसने लगता है। तो इसलिए हम लोग जैसे मान लीजिए हो सके तो गुलाब को जहाँ मतलब दोपहर के बाद का, जैसे मान लीजिए सुबह से दस ग्यारह बजे का धूप लग रहा है तो वहाँ तक ठीक है, किंतु गुलाब को यदि ग्रीन नेट के नीचे, ग्रीन नेट जो होता है दोस्तों उसके नीचे में यदि रख रहे हैं तो आपका पचास परसेंट जो ग्रीन नेट होता है तो उसमें आपको गुलाब बहुत अच्छा होगा। वो गर्म का मौसम में भी फूल आपको होते रहेगा और आपका पत्ता जो है जो गर्म से झुलस जाता है, ख़राब हो जाता है, छूट फूल फूल भी छोटा हो जाता है तो वो फूल जो है आपका छोटा नहीं होगा, आपका पौधा बिल्कुल सही चलेगा। दोस्तों किंतु मेरे पास ग्रीन नेट नहीं है इसलिए हम इसको पूरा मतलब खुला आसमान में ही रखे हैं पौधे को। तो उसी हिसाब से इसको मैनेज करने पड़ता है। जैसे मान लीजिए पानी भरपूर देने पड़ता है और मान लीजिए गर्म का मौसम में इसमें जो कोई रासायनिक फर्टिलाइज़र है उसको ज़्यादा नहीं देना है, कोई कंपोस्ट वगैरह थोड़ा देंगे, डीएपी बहुत कम मात्रा में देंगे। मान लीजिए एक पौधा में चार से पाँच दाना और थोड़ा सा पोटास फॉस्फेट और ये आपका बोन मिल वगैरह होता है, नीम का खली थोड़ा हल्का, वो मिला करके दोस्तों इसको मिक्सचर दिया जाता है। इसको आपको मान लीजिए मिक्सचर यदि एक एक चम्मच एक पौधा में दे रहे हैं तो आप पंद्रह दिन में दे सकते हैं, और आप यदि मान लीजिए दो तीन चम्मच दे रहे हैं तो आप महीने में एक बार दे सकते हैं, तो आपका पौधा बिल्कुल सही चलेगा। दोस्तों हम जो ये ब्रांच आप देख रहे हैं इसको कट कर रहे हैं, हम इसको कोशिश कर रहे हैं कि इसको हम कटिंग को लगाएंगे। जो जंगली रोज़ है दोस्तों इसको हम लगाएंगे और लगाने के बाद में हम कोशिश करेंगे इसको ग्राफ्ट करने के लिए। तो अभी दोस्तों मौसम जो है तो गर्म का मौसम है, थोड़ा मुश्किल होगा इसको लगना, बहुत ही छाया जगह पर हमको रखना पड़ेगा। और इसको यदि इस कटिंग को यदि जुलाई महीना में हम कर रहे हैं तो बहुत ही आसानी से हो जाएगा, क्योंकि उस समय बरसात का मौसम रहता है। तो मेरे पास ब्रांच था इसलिए दोस्तों हम इसको लगा दे रहे हैं। लगाने के बाद ये वाला हमारा यदि इसमें से दो चार ब्रांच हो जाएगा तो इसको हम कोशिश करेंगे ग्राफ्ट कर, ग्राफ्ट करने के लिए इंग्लिश रोज़ का। और दोस्तों आपको दिखा दे रहे हैं, आप यदि लगाना चाहते हैं, आपके पास यदि बाई चांस ऐसे जंगली रोज़ बड़ा ब्रांच हो चुका है तो उसको आप इस तरह से छोटा टुकड़ा कर लीजिए। टुकड़ा करके इसको जो देख रहे हैं फंगी साइड है, फंगी साइड का घोल थोड़ा हल्का लिक्विड लेकर के उसको जो ब्रांच है, ब्रांच के दोनों साइड थोड़ा थोड़ा ऐसे पेस्ट बना करके इसको मतलब लगा देना है। लगाने के बाद दोस्तों बालू जो है, बालू दो तीन पानी धो करके बालू थोड़ा सफ़ा होना चाहिए। और ऐसे आप देख सकते हैं बालू को, ये दोस्तों जो कंस्ट्रक्शन में जो लगता है वही वाला बालू है। और इसी के अंदर में हो सके तो डेढ़ से दो इंच इसको नीचे में दबा दीजिए तो आपका जो कटिंग है दोस्तों लग जाएगा। दोस्तों इसको लगाने के बाद में थोड़ा हम पानी दे देंगे। पानी देने के बाद हम इसको छाया जगह पर रखेंगे और इसको डेली थोड़ा थोड़ा पानी हम हल्का छिड़काव करेंगे तो ये हमारा ब्रांच जो है लग जाएगा। तो दोस्तों हमको उम्मीद है वीडियो आपको समझ में आ चुका होगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।